दोस्तों एक बार फिर से मैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel tiger trakin में स्वागत करता हूं। एक बार मैं फिर से उपस्थित हूं एक न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। दोस्तों जब भी आप एक न्यू YouTube चैनल क्रिएट करते हो, आप 10 से 15 दिन तक तो उस पर लगातार वीडियो अपलोड करते हो। उसके बाद जो सबसे बड़ी समस्या आपके सामने आकर खड़ी हो जाती है वो होती है दोस्तों रोजाना वीडियो के लिए topic कहां से लाएं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको आपकी इस परेशानी का कंप्लीट सॉल्यूशन लेकर आया हूं, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको दोस्तों तीन ऐसे तरीके बताने वाला हूं जिससे आप अपने YouTube चैनल के लिए डेली topic सर्च कर सकते हो। तो इसलिए दोस्तों आप वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिए, क्योंकि ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है। अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं दोस्तों किस तरह से आप अपने यूट्यूब चैनल के लिए डेली topic सर्च कर सकते हो, वो भी trending topic. दोस्तों अगर हम बात करते हैं फर्स्ट तरीके के बारे में जिससे आप अपने YouTube चैनल के लिए रोजाना trending topic सर्च कर सकते हो, तो उसके लिए दोस्तों आपको कम से कम 10 ऐसे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना होता है जो आपकी फील्ड से जुड़े होते हैं। जैसे कि अगर आप कॉमेडी वीडियो बनाते हो, आप 10 ऐसे कॉमेडी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए जिससे कि आपको डेली वहां से Topics मिल जाते हैं। तो ये तो एक सिंपल तरीका हो गया जिसके बारे में मोस्टली हर किसी को पता होता है। अगर दोस्तों आप टेक्निकल फील्ड से जुड़े हुए हो तो यहाँ पे मैं आपको एक जानकारी देना चाहूंगा। जो भी आपको चैनल सब्सक्राइब करने होते हैं, आप कोशिश कीजिए 4 से 5 तो जो फेमस बड़े क्रिएटर्स होते हैं उनको सब्सक्राइब करके रखिए, और 4 से 5 जो न्यू यूट्यूबर्स होते हैं उनको सब्सक्राइब करके रखिए और उनको फॉलो कीजिए। जिस तरह वो पर डे वीडियो अपलोड करते हैं, कौन से topic पर वो वीडियो डाल रहे हैं, तो उनको देखकर भी आपको अच्छे अच्छे Topics मिल जाते हैं वीडियो बनाने के लिए। ये तो दोस्तों हो गया फर्स्ट तरीका। अब हम बात करते हैं तरीका नंबर सेकंड, जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। इसके लिए दोस्तों आपको एक एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट होती है, जिस एप्लीकेशन का नाम है विड I Q. Vid I Q आप अपने मोबाइल फोन के प्ले स्टोर से इजीली इंस्टॉल कर सकते हो। यहां पर दोस्तों आपको पर डे 3 trending topics मिलते हैं। जिस भी कैटेगरी से रिलेटेड आपका चैनल है उस कैटेगरी से आपको 3 Topics इस एप्लीकेशन के द्वारा मिलते हैं और आपको हर 24 घंटे बाद नोटिफिकेशन आ जाता है 3 नए Topics के बारे में। तो यहां से आप फाइंड कर सकते हो अच्छे अच्छे Topics. ये एप्लीकेशन बिल्कुल फ्री में आप यूज कर सकते हो। इसके लिए आपको कोई भी पेड वर्जन यूज करने की जरूरत नहीं है। यहां से पर डे आपको 3 Topics मिलते हैं और आपको पर डे नोटिफिकेशन भी मिल जाता है। मैं आपको लाइव यहां पर दिखा देता हूं किस तरह से इस एप्लीकेशन का आप यूज कर सकते हो और कहां से आपको topic मिलते हैं। जैसे कि दोस्तों यहां पर आप देख पा रहे हो, यहां पर मेरा ये यूट्यूब चैनल है tiger trakin, जिस पर अभी आप ये वीडियो देख रहे हो। इस पर मैंने ऑलरेडी विड I Q को इंस्टॉल किया हुआ है। ये एक लैपटॉप का स्क्रीन है, आप मोबाइल फोन में भी इजीली उसको यूज कर सकते हो। जैसे ही आप विड I Q को इंस्टॉल करते हो उसके बाद आप लॉगिन कीजिए अपने यूट्यूब चैनल के थ्रू। ये सर्टिफाइड है यूट्यूब से, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आप बेझिझक और निश्चिंत होकर इस एप्लीकेशन का यूज कर सकते हो, कोई भी इसमें दिक्कत नहीं है। तो यहां पर दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हो, यहां पे इसमें बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं और एक ऑप्शन यहां पर मिलता है डेली आइडियाज। इस पर अगर आप क्लिक करते हो तो यहां पर आपको डेली 3 आइडियाज मिल जाते हैं इस तरीके से। जैसे कि आप देख पा रहे हो, आज मेरे पास जो आइडिया आए हैं इस एप्लीकेशन के द्वारा, थंबनेल कैसे बनाएं फॉर YouTube वीडियो, इसी तरह अगर मैं इसको डिसमिस करता हूं, इसके बाद सेकंड आइडिया यहां से आ गया, इसके बाद इसको डिसमिस करता हूं तो ये थर्ड आइडिया यहां पर आ गया। तो मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, क्योंकि मैं इसका पेड वर्जन यूज कर रहा हूं तो मेरे पास पर डे 50 Topics इसके द्वारा भेजे जाते हैं। तो दोस्तों मैं यहां पर आपको पेड वाला बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं कर रहा हूं, आप स्टार्टिंग में फ्री वाला यूज कीजिए। जब आपके यूट्यूब चैनल से आपकी अर्निंग स्टार्ट हो जाए उसके बाद आप पेड वाला यूज कर सकते हो। तो यहां से आपको पर डे तीन topic देखने को आपको मिलते हैं। इस तरह से आपके पास नोटिफिकेशन आता है और यहां से आपको इजीली topic मिल जाते हैं। तो दोस्तों ये सेकंड तरीका था जिसके द्वारा आपको topic मिल जाते हैं आपके YouTube चैनल के लिए। दोस्तों अब हम बात करते हैं थर्ड नंबर तरीके के बारे में, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। इसके लिए भी दोस्तों आपको विड आईक्यू एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट होती है। यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा, जैसे कि दोस्तों हम यहां पर यहां पर सर्च करते हैं मनोज दे, टेक्निकल फील्ड का एक बड़ा क्रिएटर है। इसका चैनल मैंने ओपन किया यहाँ पर, जैसे कि आप देख पा रहे हो। दोस्तों अगर आपने विड आईक्यू एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके रखा होगा तो इस तरह से ये चार ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे। यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलता है ट्रेंडिंग का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप ट्रेंडिंग पर क्लिक करते हो तो मनोज दे की जो भी ट्रेंडिंग में वीडियो चल रही है सारी यहाँ पर आ जाती हैं। तो यहाँ से भी आप topic ले सकते हो। अगर आप यहाँ से topic लेते हो तो आपकी वीडियो वायरल होने के पूरे पूरे चांस होते हैं, क्योंकि यहाँ पर ये उन सभी वीडियो को दिखा देता है जो भी ट्रेंडिंग में है। मनोज दे यूट्यूबर जो है दोस्तों, जो भी उसकी वीडियो अभी ट्रेंडिंग में है वो सभी यहाँ पर दिखाई हुई है। जैसे कि आप देख पा रहे हो चार हजार तिहत्तर व्यूज पर घंटे इस पर आ रहे हैं। इसी तरह तीन सौ नवासी, तीन सौ अट्ठावन, तीन सौ बाईस, तो यहाँ पर पूरा ये बायोडाटा भी दिखा देता है। तो इस तरह से आप trending topic यहाँ से किसी भी क्रिएटर के फाइंड कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे टॉप कीवर्ड का भी एक ऑप्शन आता है। यहाँ से जो भी मनोज दे का चैनल है इस पे जो भी टॉप कीवर्ड है वो भी आप यहाँ से फाइंड कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हो काफी सारे यहाँ पर कीवर्ड आ चुके हैं जो भी मनोज दे के चैनल पर रैंक करते हैं या काफी ज्यादा ट्रेंड में उसके चैनल पर चल रहे हैं, वो सभी कीवर्ड्स आप यहाँ पर देख सकते हो। तो इस तरह से आप टॉप कीवर्ड भी यहाँ से चेक कर सकते हो और trending topics भी यहाँ पे चेक कर सकते हो किसी भी क्रिएटर के। तो इस तरह से दोस्तों आप अपने YouTube चैनल के लिए trending topics फाइंड कर सकते हो, या फिर नॉर्मल भी अगर आपको topic फाइंड करने हैं तो मैंने तरीका आपको बता दिया है। दोस्तों अगर आप इन तीन तरीकों का यूज करते हो तो डेफिनेटली आपको अपने YouTube चैनल के लिए Topics की कमी नहीं पड़ेगी। आप इजीली पर डे अपने YouTube चैनल के लिए topic फाइंड कर सकते हो, वो भी trending topic. तो आज की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। इसी तरह की इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं दोस्तों फिर से एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।